What's up everyone, welcome back to the channel. आज हम पढ़ने वाले हैं एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट और मेरी मानो तो बहुत ही ज्यादा इजी चैप्टर जिसका नाम है Issue of Debentures। छह नंबर का सवाल आपके एग्जाम में यूजुअली पूछा जाता है और बहुत ही आसान सा चैप्टर मैं इसको समझता हूं और आपके लिए भी बहुत आसान बनाने वाला हूं, तो मेरे साथ साथ पढ़ना। हम इस चैप्टर को डिटेल में पढ़ेंगे, एक एक टॉपिक पढ़ेंगे और इसको आराम से खत्म भी कर लेंगे। चलिए जल्दी से लेट्स बिगिन। आओ यार शुरू करते हैं हम लोग Issue of Debentures को। तो मेरे साथ साथ लिख के चलना, Issue of Debentures करेक्ट है सर? सर इसका मतलब क्या है? क्योंकि हम कोई भी चैप्टर शुरू करते हैं तो तुम्हें पता है मैं डिटेल तक जाऊंगा, एक एक बेसिक तुम्हें बताऊंगा। तो डिबेंचर बेसिकली क्या होता है, किसी भी कंपनी को, किसी भी कंपनी को अगर लोन की जरूरत हो तो वो लोन लेने के लिए बैंक के पास जाएगी। बट समटाइम्स बैंक की टर्म्स कंडीशंस होती हैं या बैंक्स तक रीचेबल नहीं हो आप, या ऑलरेडी आपके पास कोई लोन चल रहा है तो आपके पास बैंक एक ऑप्शन नहीं रह जाता। तो फिर कोई भी कंपनी क्या करती है, पब्लिक के पास जाती है, जनता को बोलती है क्या आप हमें लोन दे सकते हो, हम आपका लोन का पेमेंट कर देंगे दस साल के बाद। तो बेसिकली क्या हो रहा है, दस साल में एक वैसी एवरेज टाइम ले रहा हूं, it may be six years, eight years, ten years, twelve years, correct है। तो अगर सपोज ये हमारे पास वो कंपनी है, ये जाएगी जनता के पास, जनता कौन है, हमारे चिंटू चिंटी जितने भी हैं सब हमारे पब्लिक में आ जाएंगे, करेक्ट है। तो पब्लिक के पास जाएगी और पब्लिक को बोलेगी सर लोन दे दो। पब्लिक इनको जो लोन देगी उसी लोन को कंपनी क्या बोलती है, डिबेंचर। तो डिबेंचर बेसिकली होता क्या है, डिबेंचर एक एक्नॉलेजमेंट होता है, डिबेंचर एक एक्नॉलेजमेंट होता है जिसके अंदर acknowledgement means it is a proof कि ठीक है हम वादा कर रहे हैं, हम लिख के दे रहे हैं, हम वादा कर रहे हैं कि हमने आपसे कुछ अमाउंट बोरो करा है और हम आपको ये पैसा वापस कर देंगे on a specified future date, भविष्य में किसी भी डेट पे हम आपका पैसा वापस करेंगे। करेक्ट हो गया, ये तो हो गया डिबेंचर का मतलब। नाउ इशू मींस पब्लिक को इशू करा आपने डिबेंचर, उसके बदले में आपको लोन मिल गया, करेक्ट है। सर जो लोन लिया है उसका पेमेंट भी होगा, जब पेमेंट होगा तो उस पेमेंट को हम लोग बोलते हैं redemption of debenture, redemption of debenture. Now what is redemption?
रिडेम्पशन का मतलब होता है पेमेंट। रिडेम्पशन का क्या मतलब होता है? पेमेंट, करेक्ट है। और इशू का मतलब क्या होता है? जनता से पैसा बोरो करना, करेक्ट हो गया। This is sorted. अब क्या करना है, अब जरा मेरी बात ध्यान से समझेंगे। ये हमारे पास रिडेम्पशन, इशू और ये आपको समझ में आ गया। अब जो इशू ऑफ डिबेंचर्स है, हमारे पर्टिकुलर चैप्टर में हमें क्या-क्या सीखना है। सबसे पहले जो हमें टॉपिक सीखना है वो है issue of debentures to public. ये चार्ट बहुत काम आने वाला है तुम्हें। जो हमें सबसे पहले सीखना है वो है issue of debentures to public. जनता को डिबेंचर इशू करेगा, कैसे काम चलेगा। Number two, issue of debenture to vendors for consideration other than cash and issue of debenture to bank as a collateral security. तो हमारे पास बेसिकली तीन तरीके के टॉपिक्स हैं जो आपको इस चैप्टर में तैयार करने हैं। सबसे पहले issue of debentures to general public, जनता को इशू करे गए हैं debenture. Number two, issue of debentures to vendor. Vendor कौन होता है? जिससे आपने कोई बिल्डिंग खरीदी होगी, उसके बदले में पैसा ना देके डिबेंचर दिए, या फिर आपने कोई रनिंग बिजनेस, चलता चलाया बिजनेस खरीदा होगा, वो बिजनेस के बदले में भी आपने डिबेंचर्स दिए। और तीसरा हो सकता है कि आपने अपने बैंकर को दिया as a collateral security. Collateral security basically mortgage करें आपने डिबेंचर्स लोन के बदले में। तो ये तीन टॉपिक्स हैं जो इसके अंदर आते हैं। इसके अलावा हमारे पास इस चैप्टर में एक टॉपिक आता है issue of debentures considering the terms of redemption, वो हम इन तीनों के बाद में पढ़ने वाले हैं, एंड इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स, और आपका चैप्टर हो जाएगा कंप्लीट। आओ शुरू करते हैं हम लोग फर्स्ट टॉपिक के साथ, जो कि है issue of debentures to public. Issue of debentures to public. अब देखो, जब भी आप डिबेंचर्स इशू करोगे पब्लिक को, तो वहां पे तीन तरीके से डिबेंचर्स इशू हो सकते हैं। There can be three types at which debentures can be issued. Number one, debentures to be issued at par. Par का क्या मतलब होता है सर? पार का मतलब होता है कि सौ वाला डिबेंचर सौ में ही इशू करा गया है, मतलब जितने का डिबेंचर था उसी वैल्यू पे इशू करा गया है। Number two is at premium. ये आपने शेयर्स में ही पढ़ा है टॉपिक, पार प्रीमियम। प्रीमियम का क्या मतलब होता है? प्रीमियम का मतलब होता है कि सौ वाला डिबेंचर कुछ एक्स्ट्रा पे, लेट्स से वन जीरो फाइव, हंड्रेड का डिबेंचर वन जीरो फाइव पे इशू करा गया है। Number three, at discount.
जब हम डिस्काउंट की बात करते हैं तो डिस्काउंट का मतलब होता है कि 100 वाला डिबेंचर कुछ कम में इशू करा गया है। ये केस शेयर्स में नहीं हो सकता था। Shares can not be issued originally at discount, but debentures can be issued in three ways, either at par और एट प्रीमियम और at discount. Discount is the possibility here, not in the case of shares, ये याद रखना है। करेक्ट हो गया जी। चलिए अब सर जर्नल एंट्री क्या होने वाली है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है सर जर्नल क्या होने वाली है। तो जर्नल आपकी बिल्कुल सिमिलर है शेयर्स जैसी, जैसा शेयर में करते थे ना वही सेम काम बेटा जी डिबेंचर में करना है। जैसे सबसे पहले मैं आपको पार वाला एक क्वेश्चन दिखाता हूं। फॉर एग्जाम्पल 10,000 डिबेंचर्स हैं सर, 10 रुपए का एक है, 4 3 3 4 3 2 1 ले लो, 4 3 2 1 इशू करे गए हैं और सारा पैसा मिल गया है, कोई कॉल्स इन एरियर्स नहीं है, कोई कॉल्स इन एडवांस नहीं है। आप क्या एंट्री करोगे बताओ। तो इस केस में हम क्या एंट्री करते हैं, बैंक अकाउंट डेबिट, सबसे पहले पैसा आ जाएगा। सबसे पहले को हम एप्लीकेशन बोलते हैं, दूसरे को अलॉटमेंट बोलते हैं, तीसरे को फर्स्ट कॉल बोलते हैं, चौथे को हम सेकंड एंड फाइनल कॉल बोलते हैं। करेक्ट है। तो सबसे पहले bank account debit to debenture application and allotment, debenture application account, फिलहाल अलॉटमेंट नहीं, अलॉटमेंट बाद में होगा। Bank account debit to debenture application, debenture application account debit to debentures. कई बार ना डिबेंचर्स के साथ परसेंटेज लगा होता है, लाइक फॉर एग्जांपल यहाँ पे लिखा होगा ऐसे 9% debentures. So what is this 9%? 9% is the rate of interest. Loan लिया है तो ब्याज भी देना पड़ेगा ना, तो जो परसेंटेज दिया होगा वो आपको साथ में लगाना है और इसका क्वेश्चन से कोई लिंक नहीं है फिलहाल, जब तक इंटरेस्ट की एंट्रीज नहीं करनी। करेक्ट है। तो सर ये एंट्री कैसे हुई, मतलब इसका थोड़ा सा बेसिक चीज सिखा दो। देखो अगर आप बैंक से लोन लेते हो तो क्या आप ये एंट्री करते हो, bank debit to bank loan, bank debit to bank loan, यही एंट्री करते हो या नहीं करते हो? अभी भी तो आपने लोन लिया है बट बैंक से नहीं लिया, पब्लिक से लिया, तो यहां पे बैंक हटा के अगर मैं डिबेंचर लिख दूं काम चलेगा? यही एंट्री तो हुई है। एप्लीकेशन से एप्लीकेशन तो कट हो जाएगा, तो एंट्री तो बैंक डेबिट टू डिबेंचर बनेगी या नहीं बनेगी? सेम जैसे शेयर्स में होता था, वहां bank debit to share capital होता था, यहां बैंक डेबिट टू डिबेंचर है। करेक्ट हो गया। चलो bank account debit to debenture application, 10,000 debentures, application 4 rupees का है, तो 40,000 40,000, यहां पे भी 40,000 40,000। Bank account debit to debenture application, debenture application debit to debenture, correct हो गया। इसके बाद सर अब, अब हम अलॉटमेंट मांगेंगे, तो उसकी क्या एंट्री होती है, debenture allotment account debit to debentures, ये डिबेंचर अलॉटमेंट मांगने की एंट्री है, ड्यू करने की। देन जब मिल जाएगा तो bank account debit to debenture allotment, correct है। Ten thousand into three, thirty thousand, thirty thousand, thirty thousand, thirty thousand. ये भी अगर देखा जाए तो अल्टीमेटली ये अलॉटमेंट से अलॉटमेंट कट होगा, बैंक टू डिबेंचर ही एंट्री बन रही है, करेक्ट हो गया। अब फर्स्ट कॉल मांगनी है, सेम एंट्री, बस अलॉटमेंट की जगह फर्स्ट कॉल लगेगा। Debenture first call debit to debentures, bank account debit to debenture first call, ten thousand to two, twenty thousand, twenty thousand, twenty thousand, twenty thousand, correct, sorted. Final call जब मांगोगे तो टेन थाउजेंड टू वन का फाइनल कॉल आएगा, जिसको हम बोलेंगे debenture second and final call debit to debenture and then bank account debit to debenture second and final call. ये हो गया टेन थाउजेंड इंटू वन। बेसिकली जो आपको टोटल लोन चाहिए था ना बेटा, वो कितना चाहिए था? Ten thousand into ten, that is one lakh rupees. But एक बार में ना लेके कंपनी ब्रेक कर करके पैसा लेती है। जैसे फोर्टी थाउजेंड यहाँ तक ले लिया, थर्टी यहाँ तक ले लिया, सेवेंटी, ट्वेंटी यहाँ तक लिया, नाइन्टी और टेन थाउजेंड यहाँ लिया, पूरा एक लाख हो गया। तो ये चार पार्ट्स में एंट्री हुई, तीन पार्ट्स में भी हो सकती है, दो पार्ट्स में भी हो सकती है और लमसम में भी हो सकता है। लमसम मतलब एक ही बारी में भी सारा पैसा मांग सकती है कंपनी। उस केस में क्या करते हैं हम, bank account debit to debenture application and allotment, application allotment debit to debenture, खत्म। क्लियर हुआ? तो ये केसेस बनते हैं बेटा जी if the debentures are issued at par, correct है। कोई एरियर हो, कोई एडवांस हो, तो सेम इज द केस जैसे शेयर्स में करते थे, एरियर डेबिट करना है, एडवांस क्रेडिट करना है, सेम बिल्कुल, ठीक है। चलो वो भी मैं सब आपको कराऊंगा। फिलहाल आज की इस वीडियो में पहले बेसिक्स, वन शॉट पूरे चैप्टर के बेसिक्स आपके कवर हो जाएंगे, उसके बाद हम बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस कर पाएंगे। चलो अब प्रीमियम की बात करें। अगर डिबेंचर्स इशू करे गए हों प्रीमियम पे, अभी हम किसको इशू कर रहे हैं? पब्लिक को, ठीक है। हमने अभी कोई और केस नहीं पढ़ा है, हमने अभी सिर्फ ये पढ़ा है कि if the debentures are issued at premium, correct है जी। चलो प्रीमियम पे अगर आ, हुए हैं तो सपोज वही दस हजार डिबेंचर्स हैं, दस रुपए का एक है, दो रुपए के प्रीमियम पे है, four three two one and this is three plus two. Premium के बारे में या तो क्वेश्चन बताएगा, क्वेश्चन अगर नहीं बोलता तो यहां पे भी वही केस होगा कि सर प्रीमियम हमेशा अलॉटमेंट के साथ लिखा जाएगा, करेक्ट है। पहली entry will be the same, वही एप्लीकेशन की, Bank account debit to debenture application, debenture application account debit to debentures. 10,000 multiplied by 4, 40,000 rupees बच्चे यहाँ आ जाएगा। आई होप ये एंट्री आपको क्लियर हो गई है। ये हमारा फर्स्ट स्टेप हो गया। अब अपने माइंड में एक चीज रखेंगे बेटा कि हमें जो अलॉटमेंट लेना है, अलॉटमेंट पे सिर्फ और सिर्फ अलॉटमेंट नहीं लेना, अलॉटमेंट तो लेना ही है बट अलॉटमेंट के साथ प्रीमियम भी लेना है। तो जब आप अलॉटमेंट का पैसा मांगोगे तो आप अलॉटमेंट तो मांगोगे ही, साथ साथ प्रीमियम भी मांगोगे, करेक्ट है? तो क्या एंट्री बनती है sir? Debenture allotment debit to debenture to security premium. Premium हम हमेशा क्रेडिट करके चलते हैं, जैसे शेयर्स में करते थे वैसे ही यहाँ पे करते हैं। कंपनी अपने कैपिटल से ऊपर पैसा ले रहा है, उसको हम क्रेडिट करके चलते हैं। 3 रुपए आपके डिबेंचर के नाम के, 2 रुपए प्रीमियम के नाम के, टोटल 5 रुपए आएंगे। और जब रिसीव होगा तो bank account debit to debenture allotment account, पूरे 5 रुपए, 10,000 इंटू 5 50,000, जिसमें 30 will be transferred to capital, 20,000 will be transferred to reserves and surplus, जहां पे सिक्योरिटी प्रीमियम के नाम से वहां पे दिखाया गया है, ठीक है। यहाँ पे पूरा 50,000 50,000 आपको रिसीव हो जाएगा। सही है जी। यही हमारे पास बिल्कुल न्यू कॉन्सेप्ट था कि अगर प्रीमियम पे हुआ तो कैसे करना है, अगर प्रीमियम पे हुआ तो कैसे करना है। डन हो गया जी, सही हो गया। बस बाकी दोनों एंट्री सेम है, वही सेम एंट्री जो ऊपर हुई थी, debenture first call debit to debenture, bank account debit to debenture first call, उसके बाद debenture second and final call debit to debenture, bank account debit to debenture second and final call. ये आपकी 10,000 इंटू 2 20,000 और ये 10,000 इंटू 1 10,000, ये आपकी सीधी सीधी एंट्रीज हो जाएंगी, ठीक है। जस्टिफाइड, समझ में आता है प्रीमियम, बस प्रीमियम यहाँ पे क्रेडिट करना है, बाकी सब सिमिलर है। ओके, चलिए जी, पब्लिक को थर्ड केस क्या बनता है? पब्लिक को थर्ड केस बनता है बेटा जी, if the debentures are issued at discount, which is indeed an important case. Why it is important? Because इस तरीके का केस शेयर्स में नहीं था। तो डिबेंचर्स का अगर केस बनता है तो उसके अंदर डिस्काउंट पूछना तो बनता है भाई। देखो क्लियर, अब देखो 10,000 डिबेंचर्स हैं, लेट सपोज 10 रुपीस का है, बट वो 10 नहीं 9 रुपीस में इशू हुआ है, सही। तो 4 2 2 एंड 1 ऐसे आएगा।
क्लियर है? यानी यहाँ पे तीन लेने थे लेकिन ले रहे हैं हम सिर्फ दो, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। तो डिस्काउंट आप यहाँ पे आ रहा है, करेक्ट है, तो यानी ये फोर थ्री टू वन जरूर था, लेकिन यहाँ पे हमने ये थ्री ना दिखा के थ्री माइनस वन करा है, दैट इज डिस्काउंटेड। ओके, तो अब क्या होने वाला है जरा ध्यान से देखना। सबसे पहले तो एप्लीकेशन आएगा जो सेम एंट्री बनेगी, bank account debit to debenture application, debenture application account debit to debenture, ten thousand into four, ये पूरी एंट्री वही फोर्टी थाउजेंड रुपीज से हो जाएगी। अब ध्यान देना आप अलॉटमेंट की एंट्री पे, अलॉटमेंट जब मांगोगे तो अलॉटमेंट पे आपको थ्री रुपीज जनरली लेने थे, लेकिन अब थ्री नहीं लेने, अब टू लेने हैं। टू क्यों लेने हैं सर? क्योंकि एक रुपए का आपने डिस्काउंट दिया है। आपने बोला ठीक है मैं आपसे लोन भले ही एक लाख का लेना चाहता हूं, लेकिन आप नाइन्टी थाउजेंड भी दे दो हमें चलेगा, हम आपको वापस एक लाख ही करेंगे, बट प्लीज नाइन्टी तो दो यार, मुझे बहुत जरूरत है लोन की। तो डिस्काउंट पे कंपनी कब इशू करती है डिबेंचर? जो बहुत ही ज्यादा जरूरत होती है। ओके जी, चलिए क्या होगा, डिबेंचर अलॉटमेंट डेबिट, ये जो डिस्काउंट है डेबिट होगा because it is a loss for the company. Debenture allotment debit, discount debit to debenture, और जो पैसा आएगा उसके लिए bank account debit to debenture allotment. ठीक है, तो ये आ जाएगा डिबेंचर अलॉटमेंट हो गया हमारा दो रुपए का, एक रुपए का डिस्काउंट, टोटल तीन का डिबेंचर, टेन थाउजेंड इंटू टू, ट्वेंटी थाउजेंड यहाँ आ गया, टेन थाउजेंड का डिस्काउंट हो गया, थर्टी थाउजेंड का टोटल डिबेंचर में आ गया। देखो ये है ना, टेन थाउजेंड टू थ्री टोटल थर्टी था, बट आप अलॉटमेंट के लिए दो ही मांग रहे हो, यानी ट्वेंटी, टेन का आप डिस्काउंट दे रहे हो। ओके, बैंक में आपको रिसीव कितना होने वाला है हमारे पास, ट्वेंटी ट्वेंटी, बीस हजार बीस हजार। देखो यहाँ पे अलॉटमेंट आपने डेबिट बीस ही करा था ना, तो यहाँ क्रेडिट भी कितना होगा, बीस ही होगा। यही इंपॉर्टेंट स्टेप है। डिस्काउंट एक रुपए का, दो रुपए अलॉटमेंट का, तीन रुपए का टोटल डिबेंचर। क्लियर है? ये वाली एंट्री वापस से two and one, this is the same as above जो मैंने ऊपर कराई, बिल्कुल सेम एंट्रीज वही बन जाएंगी। ये आपके लिए नई चीज है कि जब डिस्काउंट पे हो तो क्या करना है, since it is a loss तो डिस्काउंट हमेशा डेबिट होगा। तो इस तरीके से गाइस जब हम बात करते हैं कि अगर डिबेंचर्स इशू करे जाएं किसको, अगर डिबेंचर्स इशू करे जाएं पब्लिक को, ठीक है, तो पब्लिक को जब इशू करे जाते हैं तो पार पे, प्रीमियम पे और डिस्काउंट पे देर आर थ्री केसेस जिसके थ्रू डिबेंचर इशू करे जा सकते हैं। आई होप आप लोग को ये वाला टॉपिक समझ आ गया होगा, when debentures are issued to public. ठीक है जी, अब हम समझते हैं when debentures are issued to vendor for consideration other than cash. आओ जी, द नेक्स्ट टॉपिक वो क्या है, Issue of debentures to vendor for consideration other than cash. Sir ये क्या है, ये क्या होता है सर, इसमें क्या चलेगा समझो। अगर हमने डिबेंचर इशू करे हैं वेंडर को for consideration other than cash, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि कंपनी जो है वो कोई एसेट खरीदना चाहती है। लेट सपोज, अ, ये बिल्डिंग है और हमारी कंपनी ये बिल्डिंग खरीदना चाहती है, ये फ्लैट्स खरीदना चाहती है, ये एक बिल्डिंग है और हमारी कंपनी ये बिल्डिंग खरीदना चाहती है। अब लेट सपोज ये जो बिल्डिंग है ये है 10 करोड़ रुपए की, ये बिल्डिंग 10 करोड़ की है और 10 करोड़ के बदले में, 10 करोड़ के बदले में पैसा ना देके कंपनी ने क्या दिए हैं, डिबेंचर्स। पैसा ना देके कंपनी ने क्या दिए हैं, डिबेंचर्स दिए हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, जो हमारे पास सिस्टम बनता है वो ये बनता है, सबसे पहले तो फॉर परचेज ऑफ एसेट, यानी अगर आपने एसेट खरीदा है तो क्या एंट्री बनेगी सर? सर अगर एसेट खरीदा तो एंट्री बनती है asset account debit to vendor account. Entry बनती है ये कि asset account debit to vendor account. Vendor कौन होता है? जिससे आपने एसेट खरीदा है, उसका नाम लिखना है यहाँ पे, ठीक है, asset account debit to vendor account. जब आप इनको पेमेंट करते हो तो देखो अगर आप कैश दे दो तो, तो आप कर देते हो vendor debit to cash, correct है जी। अगर आपने कोई बिल दे दिया तो आप उसके लिख देते हो वेंडर डेबिट टू बीपी। अगर आपने चेक दे दिया तो आप उसके लिख देते हो वेंडर डेबिट टू बैंक। अगर आपने शेयर्स दे दिए तो आप उसके लिए क्या लिख देते हो, vendor debit to share capital, correct है। और अगर आपने डिबेंचर दे दिए तो क्या लिख दोगे, वेंडर डेबिट टू डिबेंचर्स। देखो जी बात समझ में आई। तो वेंडर को फॉर एग्जाम्पल 10 करोड़ की बिल्डिंग है तो 10 C R, 10 C R, 10 C R. अब इसके बदले में आपने क्या दिया है वो लिख देना है। कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी होते हैं जिसमें एक बोलता है कि कुछ शेयर दे दिए, कुछ डिबेंचर दे दिए, कोई बात नहीं, डिवाइड कर लेना, डिस्ट्रीब्यूशन कर लेना। सपोज आधा आधा पैसा दिया तो 5 करोड़ शेयर में लिख देना, 5 करोड़ डिबेंचर में लिख देना। फिलहाल क्योंकि हम डिबेंचर्स की बात कर रहे हैं तो एंट्री बनेगी वेंडर डेबिट टू डिबेंचर, बस। अगर डिबेंचर किस पे हुए, पार पे। अगर डिबेंचर हुए प्रीमियम पे, अगर डिबेंचर हुआ प्रीमियम पे तो एंट्री बनेगी vendor account debit, vendor account debit to debenture to security premium. Premium हमेशा क्रेडिट होता है, यहां पे भी क्रेडिट ही होगा। और अगर डिबेंचर दिया आपने डिस्काउंट पे तो हम लिखेंगे vendor account debit, discount account debit to debenture, discount debit होगा। सारे रूल्स मैं आपको एक जगह लिखवा रहा हूं सो that जब हम क्वेश्चंस करें तो मजा आ जाए। करेक्ट हो गया जी। ये हमारे पास सिनेरियो बनता है अगर हमने कोई एसेट खरीदा है और एसेट के बदले में डिबेंचर दिए हैं। डिबेंचर पार पे भी हो सकते हैं, डिबेंचर प्रीमियम पे भी हो सकते हैं, डिबेंचर डिस्काउंट पे भी हो सकते हैं। करेक्ट। इसमें एक सिनेरियो और बनता है अगर आपने कोई रनिंग बिजनेस खरीदा, for purchase of a running business. अगर आपने एक चलता चलाया बिजनेस खरीद लिया, अब सर चलता चलाया बिजनेस अगर खरीदा तो उस बिजनेस में बहुत सारे एसेट्स भी होंगे, उस बिजनेस में बहुत सारी लाइबिलिटीज भी होंगी। यही खास बात है, जब आप चलता चलाया बिजनेस खरीदते हो तो बिजनेस में एसेट्स भी आपके होंगे, लाइबिलिटीज भी आपकी होंगी। तो आपके लिए ये ढूंढना बहुत जरूरी है कि उस बिजनेस की वर्थ कितनी है, उस बिजनेस की नेट वर्थ क्या है, क्या उस बिजनेस की वैल्यू है। तो इस केस में क्या होता है, इस केस में हम एंट्री करते हैं assets account debit, assets account debit to liabilities to vendor. ये जो वेंडर वाला अमाउंट है ये परचेज कंसिडरेशन होता है। परचेज कंसिडरेशन का क्या मतलब है बेटा जी? परचेज कंसिडरेशन का मतलब है कि आपने कितने में डील डन करी है, आपने कितने में सौदा किया है। करेक्ट है जी, टू वेंडर। अब देखो इसके लिए मैं आपको एक चीज और सिखा देता हूं। जैसे सपोज आप ये जो रनिंग बिजनेस खरीद रहे हो, इसके जो एसेट्स हैं वो 90 लाख रुपीस के हैं। एसेट्स कितने के हैं? 90 लाख रुपीस के। तो आपने एसेट्स में लिख दिया जी 90 लाख। लो जी, जो लाइबिलिटीज हैं वो है 30 लाख रुपीस की। लाइबिलिटीज हैं 30 लाख रुपीस की, तो आपने यहाँ पे लिख दिया 30 लाख। अब कॉमन सेंस लगाओ, बुद्धि लगाओ अपनी कि 90 लाख रुपए की संपत्ति है इस बिजनेस की, 90 लाख रुपीस के वर्थ की, 30 लाख रुपीस की ऑब्लिगेशंस हैं, लाइबिलिटीज है, वापस देना है। तो भैया 90 लाख का तो प्रॉपर्टी है, 30 लाख बाहर वालों का देना है, तो बिजनेस की वैल्यू 60 लाख बैठती है। बिजनेस कितने का बैठता है? 60 लाख रुपए का बैठता है। लेकिन सामने वाला 60 लाख नहीं मांग रहा, जो आपकी डील हुई वो 1 करोड़ रुपए में हुई।
आपकी डील कितने में हुई? एक करोड़ रुपए में। तो बिजनेस की वर्थ आपके हिसाब से 60 लाख थी जो पेपर पे थी, ऑन पेपर 60 लाख रुपीस की वर्थ थी, बट आपसे जो पैसा मांगा गया है वो एक करोड़ रुपए मांगे गए हैं। तो सर जो 40 लाख ऊपर मांगे गए हैं, क्योंकि 60 और 1 करोड़ के बीच का डिफरेंस है 40 लाख, वो किस चीज के मांगे गए हैं? That is the value of the business's goodwill. वो गुडविल का वैल्यू है। देखो गुडविल उनकी बुक्स में तो नहीं होगी, सेल्फ जनरेटेड गुडविल है, अपनी गुडविल अपनी बुक्स में कभी नहीं होती, राइट। वो परचेज्ड गुडविल है, किसी और की खरीदी है तो वो जरूर हमारी बैलेंस शीट में हो सकती है, बट हमारी खुद की गुडविल बैलेंस शीट में नहीं होती। तो बैलेंस शीट के एसेट्स 90 के थे, बैलेंस शीट की लायबिलिटी 30 की थी, बैलेंस शीट के हिसाब से नेटवर्थ 60 लाख की थी, लेकिन एक्चुअल पैसा 1 करोड़ मांगा गया। जो 40 लाख फालतू मांगा गया है वो किस चीज का है? गुडविल का, करेक्ट। तो डिफरेंस अगर आ जाए डेबिट साइड में, देखो इधर आ रहा है 1 करोड़ 30 लाख, इधर आ रहा है 90 लाख, तो डिफरेंस अगर डेबिट में आए तो वहां पे आप गुडविल को डेबिट करने वाले हो। यहां पे अगर मैं गुडविल को डेबिट कर दूं 40 लाख तो एंट्री मैच हो जाती है, हो जाती है नहीं हो जाती है? अब मैं आपको बोलता हूं कि आप इस केस को वापस से भूल जाओ, फिलहाल गुडविल वाली बात आपको समझ में आ गई कि अगर डिफरेंस डेबिट में आया तो गुडविल लिखना है। अब मैं इस क्वेश्चन को थोड़ा सा और घुमाता हूं। लेट सपोज 90 लाख के एसेट्स हैं, 30 लाख की लाइबिलिटी है, बिजनेस की वैल्यू 60 लाख है, लेकिन आपकी डील हो गई 50 लाख में। आपने इन्हें कन्विंस करा भैया 60 लाख हम नहीं दे पाएंगे, अगर पैसा चाहिए तो 50 लाख मिलेंगे। तो 60 वाला बिजनेस आप 50 लाख में खरीद लेते हो, क्या आपका 10 लाख रुपीस का एक जबरदस्त फायदा हो गया? ये जो फायदा हुआ है ना, ये कैपिटल नेचर का बेनिफिट है, ये कैपिटल नेचर का प्रॉफिट है। और कोई भी कैपिटल नेचर का प्रॉफिट होता है बेटा जी, it is transferred to capital reserve. कहां ट्रांसफर हो जाता है? It is transferred to capital reserve. इसीलिए आपके पास कभी भी फायदा हो, वैसे भी देखो इधर डिफरेंस आ रहा है, इधर 90 इधर 80, टेन थाउजेंड, टेन लाख इधर आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो कभी भी डिफरेंस इधर आए क्रेडिट में तो हम उसको क्या लिखने वाले हैं? Capital reserve. तो ऑलवेज रिमेंबर जो एंट्री होनी है वो यही होनी है, asset debit to liability to vendor. फिर आप उसका कॉन्ट्रास्ट चेक करोगे कि एंट्री मैच नहीं हो रही अगर, तो डेबिट में डिफरेंस आया तो गुडविल, क्रेडिट में डिफरेंस आया तो capital reserve, which is the most important part. Clear है जी? अब ये जो वेंडर को पैसा देना है सर, अब सेम है, वेंडर को आपने जो अगर डिबेंचर दे दी है पार पे, तो एंट्री बनेगी वेंडर डेबिट टू डिबेंचर। अगर वो डिबेंचर हुए प्रीमियम पे तो एंट्री बनेगी वेंडर डेबिट to debenture to security premium. और अगर वेंडर हुए डिस्काउंट पे, सॉरी डिबेंचर हुए डिस्काउंट पे, तो एंट्री बनेगी vendor debit discount debit to debentures. Low sir, ये हमारे पास नियम होते हैं when the debentures are issued to vendors for consideration other than cash. I hope आप लोग को ये टॉपिक भी क्लियर हुआ होगा और आपने एक जगह सभी रूल्स लिख लिए होंगे। स्क्रीनशॉट लेना स्क्रीनशॉट लो, रूल्स लिखने हैं रूल्स लिखो, और इसी के साथ आपका जो है दो टॉपिक्स कंप्लीट होते हैं डिबेंचर्स के। तीसरा टॉपिक क्या होता है, अगर डिबेंचर्स दिए गए हैं बैंक को एज अ कोलेट्रल सिक्योरिटी। अब इसको समझते हैं। Issue of debentures to bank as a collateral security. Sir collateral का क्या मतलब होता है? कोलेट्रल का बेसिकली मतलब होता है सेकेंडरी। कोलेट्रल का मतलब क्या होता है? सेकेंडरी। हमने डिबेंचर बैंक को दिए हैं सर, ये तो हम तो लोन खुद बैंक से लेते हैं, लेकिन हमने बैंक को क्यों दिए हैं? सिक्योरिटी की फॉर्म में दिए हैं। हमने बैंक से लोन लिया है, ठीक है, हमने बैंक से लोन लिया और बैंक ने बोला भाई कुछ संपत्ति दो इसको लोन के अगेंस्ट। हमने कहा ठीक है, हमारे पास प्रॉपर्टी है, हमने रख दिया। वो जो प्रॉपर्टी रखा उसको हम प्राइमरी सिक्योरिटी बोलेंगे, क्योंकि भाई मेन सिक्योरिटी तो वही रखा है ना, तो उसको हम क्या बोलते हैं? Primary security. बट बैंक ने बोला इससे तो काम नहीं चलेगा, हमें कुछ और चाहिए, ये आपकी प्रॉपर्टी जो है कम वैल्यू की है, हमें कोई और ऐसी चीज चाहिए ताकि हम आपको लोन दे पाएं। अब हमने कहा यार कंपनी के पास तो कोई गोल्ड वोल्ड भी नहीं है, कंपनी गोल्ड तो पहनती नहीं है, प्रॉपर्टी थी वो हमने दे दी, गिरवी रख दी, और क्या दें? तो दिमाग में आया क्यों ना हम कुछ डिबेंचर्स दे दें बैंक को एज अ कोलेट्रल सिक्योरिटी की, भाई अगर हम ना चुका पाए तो आप डिबेंचर बेच लेना, पैसे आ जाएंगे आपके पास, इन डिबेंचर्स को सेल ऑफ कर देना पब्लिक में, सही है ना। तो हमने क्या करा, बैंक के पास लोन के बदले में डिबेंचर गिरवी रख दिए, क्लियर है। तो अब ये जो डिबेंचर है इससे हमारे पास कोई पैसा नहीं आ रहा, सिर्फ लोन लिया जा रहा है। और वो जो डिबेंचर है, देखो यूजुअली जब पब्लिक को इशू करते हैं तो पैसा आता है ना उसके बदले में, इन वाले डिबेंचर के बदले में कोई पैसा नहीं आ रहा, लोन आ रहा है, क्लियर। तो क्या होता है यहाँ पे, यहाँ पे जब भी आप बैंक को दोगे debenture as a collateral security, तो हमारे पास बुक्स में यूजुअली दो केसेस बने होते हैं। एक केस होता है जिसमें आप सिर्फ और सिर्फ बैंक लोन की एंट्री पास करते हो, और एक केस होता है जिसमें आप बैंक लोन की एंट्री भी पास करते हो प्लस डिबेंचर जो आपने इशू करे हैं एज अ कोलेट्रल उसकी एंट्री भी पास करते हो। तो हम इसको तो करेंगे ही नहीं क्योंकि ये ऑलरेडी इसके अंदर कवर्ड है। भाई जब बैंक लोन की एंट्री यहाँ हो रही है तो मुझे ये यहाँ पे कवर हो गया वो चीज, तो मुझे अलग अलग क्यों सीखनी है। तो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपको बस यही याद रखना है कि एग्जाम में हम लोन लेने की एंट्री भी पास करेंगे और जो डिबेंचर इशू करें ना एज अ कोलेट्रल सिक्योरिटी उसकी एंट्री भी पास करेंगे। तो सर यहाँ पे जो जर्नल एंट्रीज हैं वो होती क्या क्या हैं ये बताओ। ठीक है जी, तो फॉर बैंक लोन, जो आपने लोन लिया है उस लोन की क्या एंट्री होगी? उस लोन की एंट्री होगी bank account debit to bank loan. Sir इसमें तो कोई नई बात नहीं है, ये तो हम पहले से जानते हैं, यही तो एंट्री हम पहले करते आए हैं। यस, वही है, bank debit to bank loan. अब इस लोन के बदले में जो डिबेंचर गिरवी रखे उसकी क्या एंट्री होगी? देखो, for debenture given as a collateral. अब देखो जी, अगर मैं बात करूं डिबेंचर जब हम इशू करते हैं जनता में और पैसा आता है तो क्या एंट्री करते हो? बैंक डेबिट टू डिबेंचर करते हो ना, करते हो या नहीं करते हो? लेकिन अभी क्या हो रहा है, पैसा तो आ नहीं रहा, बस गिरवी रखा है, यानी ये बैंक तो हट जाएगा, ये तो आना नहीं, ये बैंक तो हट गया, इसे तो बिल्कुल हटा दो। तो यहां पे क्या लिखा जाए? यहां लिखा जाएगा बेटा एक नया अकाउंट जिसको हम बोलते हैं डिबेंचर सस्पेंस अकाउंट। तो ये डिबेंचर सस्पेंस सिर्फ और सिर्फ रिकॉर्डिंग का काम कर रहा है, इस एंट्री से आपको कोई फायदा नहीं होने वाला, इस एंट्री से आपके पास कोई पैसा नहीं आ रहा, इस एंट्री से आपके पास कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये तो आपके लिए एक ऑब्लिगेशन है बस कि भैया अगर आपने ये लोन नहीं चुकाया तो बैंक अपना राइट्स यूज करके इन डिबेंचर्स को सेल कर सकता है और अपना पैसा निकाल सकता है। करेक्ट है? तो दो एंट्री बनेगी, bank debit to bank loan, दूसरी debenture suspense to debentures. Sir इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट इसमें ये होता है presentation in balance sheet, very important. इसके साथ आपको प्रेजेंटेशन करके ही आनी है। सर प्रेजेंटेशन कैसे करनी है? बहुत सिंपल, एक तो आपको एक्सट्रैक्ट बनाना होगा बैलेंस शीट का, जिसमें आप लिखने वाले हो note number, current year, previous year, particulars, फिर हेडिंग डालोगे आप बड़ा बड़ा equity and liabilities, equity and liabilities, ये आप बड़ा बड़ा हेडिंग डाल दोगे इक्विटी एंड लाइबिलिटी। उसके बाद आप क्या लिखने वाले हो? उसके बाद आप लिखोगे share holders funds, equity and liability, then we always have share holders funds. ठीक है। अब सर शेयर होल्डर फंड में तो शेयर कैपिटल आता है, रिजर्व्स एंड सरप्लस आता है, डिबेंचर तो आता ही नहीं है, तो हम शेयर होल्डर फंड अगर ना लिखें तो चलेगा? यस, क्योंकि हमें एक्सट्रैक्ट बनाना है, हमें पूरा बैलेंस शीट नहीं बनाना। तो शेयर होल्डर फंड ना लिख के यहां पे आप सीधा क्या लिखोगे? सीधा आप लिखोगे non current liabilities, non current liabilities. और नॉन करंट में डिबेंचर कहां पे आते हैं, या ये बैंक लोन कहां पे आएगा साहब? ये आएगा long term borrowings, long term बोरोइंग्स, यहाँ पे आप नोट वन डाल दोगे और ये अमाउंट आप फाइंड आउट करोगे नोट वन से। सर ये अमाउंट कैसे मिलेगी, यहाँ पे डालो नोट नंबर वन, यहाँ पे लिखो आप पर्टिकुलर्स अमाउंट, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो आप लिखना बैंक लोन, जितने का लोन लिया गया है। लेट सपोज ये लोन एक करोड़ का था, तो यहाँ पे आप लिख दोगे एक करोड़, वन सी आर का आपका लोन आ गया। फिर आपने सपोज नब्बे लाख रुपए के डिबेंचर रखे थे एज कोलेटरल, क्योंकि प्राइमरी भी रखी होगी कुछ ना कुछ, है ना, नाइन्टी लाख के आपने डिबेंचर रखे, तो यहाँ पे आप लिखोगे डिबेंचर्स। डिबेंचर जब एंट्री करी है तो बैलेंस शीट में भी आएगा भैया नाइन्टी लाख रुपीस। लेकिन आपको एग्जैक्टली क्या कर देना है, ये नाइन्टी लाख यहाँ डिबेंचर सस्पेंस से कैंसिल कर दो इसे, यहाँ पे लेस करो, यहाँ लिखो डिबेंचर सस्पेंस नाइन्टी लैक्स और वैल्यू इज जीरो। तो आपके पास जो बेसिकली यहाँ पे जाने वाला है ना अमाउंट, वो अमाउंट सिर्फ और सिर्फ बैंक लोन का ही होने वाला है। यानी इस एंट्री की रेलेवेंस जो है वो बैलेंस शीट में नहीं दिखाई जाएगी। ये एंट्री सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट करना है। इन वाले डिबेंचर को यहाँ लिखो और माइनस कर दो डिबेंचर सस्पेंस से, दैट इज इट। इस एंट्री का कोई रेलेवेंस नहीं है, सिर्फ दिखाने के नंबर हैं, प्रेजेंटेशन है, फुल डिस्क्लोजर दिखाना पड़ेगा। क्लियर है? तो क्या करना है, bank debit to bank loan, ये एंट्री इंपॉर्टेंट है, पैसा आएगा भैया, तो bank debit to bank loan यहां पे लिखा, क्लियर। दूसरी चीज, जो डिबेंचर दिया एज अ कोलेटरल सिक्योरिटी, उनको सिर्फ और सिर्फ नोट करना है, रिकॉर्ड करना है। एंट्री करो, यहां डिबेंचर के नाम से लिखो, लेस कर दो डिबेंचर सस्पेंस, सॉर्टेड, डन हो गया। दिस इज हाउ हम इशू करते हैं debentures as a collateral security और ऐसे हम दिखाते हैं। स्क्रीनशॉट लो, इसके क्वेश्चंस करेंगे, मजा आ जाएगा। तीन टॉपिक गाइस हम लोगों ने कर लिए, जिसको हम क्या बोलते थे, तीन टॉपिक को हम लोग बोलते थे। सबसे पहले issue of debentures to public, par premium discount, issue of debentures to vendor, वो भी पार प्रीमियम डिस्काउंट, तीनों करा दिए, रनिंग बिजनेस भी और एसेट खरीदा तो भी। उसके बाद issue of debentures to banker as a collateral security, this is also done. ठीक है, अब चलते हैं हम कहीं और, किसी और दिशा में। एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि एक सावधान इंडिया सवाल है, पेपर में 100% आएगा। इसको क्या बोलते हैं, issue of debentures considering the terms of redemption.
कुछ बच्चों को ना यहाँ पे कंफ्यूजन होता है कि सर रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर तो हमारे सीबीएसई सिलेबस में नहीं है, जो अदर बोर्ड्स वाले हैं उनके यहाँ रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर्स है, मैं करा दूंगा, चिंता मत करना। Issue of debentures considering the terms of redemption का मतलब है एंट्री जो हम कर रहे हैं वो इशू ऑफ डिबेंचर की ही कर रहे हैं, बट हमारी नजर में कंसीडरिंग का मतलब हम कंसीडर करके चल रहे हैं, क्या कंसीडर करके चल रहे हैं, टर्म्स ऑफ रिडेम्पशन भी, कि जब ये रिडीम होगा तो रिडीम की क्या टर्म्स है, रिडेम्पशन की क्या टर्म्स है। इस केस में बेटा जी आपके पास छह केसेस बनते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। सर छह केसेस बनते हैं का क्या मतलब है? देखो अगर आपने सौ रुपए का लोन लिया तो आपको सौ वापस करने हैं, ये तो गारंटी है, यानी कि जो रिडेम्पशन है वो पार पे होगा, ये गारंटीड है। सौ का लोन लेके नाइंटी वापस करो, ऐसा चलेगा? Is it practically possible? नहीं है। सौ का लोन लिया तो सौ तो चुकाना पड़ेगा, बट सौ का लोन लेके एक सौ दस चुकाया, ये हो सकता है, ये तो पॉसिबल है। सामने वाला अगर उसको पता चले कि सौ का लोन आपसे कोई ले रहा है और आपको वापस एक सौ दस देगा, तो यार वो इजीली आपको पैसा देगा। तो कई बार कंपनीज को जब पैसे की इमेंस एक्सट्रीम जरूरत होती है और क्विक जरूरत होती है, तो कंपनीज बोलती है भैया सौ का लोन ले रहे हैं लेकिन वापस एक सौ दस करेंगे। इसको बोलते हैं redemption of debentures on premium. यानी कि जो रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर्स है वो एक तो पार पे हो सकता है कि सौ लिया तो सौ वापस करूंगा, एक प्रीमियम पे भी हो सकता है कि सौ लिया लेकिन वापस करूंगा एक सौ दस। तो जो डिबेंचर है वो इशू तो तीन तरीके से हो सकते हैं, पार, प्रीमियम, डिस्काउंट, लेकिन रिडीम दो तरीके से हो सकते हैं, पार एंड प्रीमियम। डिस्काउंट पे रिडीम नहीं हो सकते भाई, जिससे सौ का लोन लिया उसे वापस कम थोड़ी ना करोगे। क्लियर है ना? अब देखो छह केस क्या बनते हैं। सबसे पहला, अगर सौ का लोन है, मैंने सौ में ही इशू करा था और सौ में ही रिडीम कर रहा हूं, इसको क्या बोलते हैं? Debentures are issued at par and redeemed at par. सही है, सौ का लोन लिया, सौ ही वापस करूंगा। सौ का लोन एक सौ दस में इशू करा गया था, वापस करूंगा सौ, तो इसको क्या बोलते हैं? Issued at premium, debenture premium पे इशू करे गए हैं, रिडीम्ड एट पार। ये भी आपने केस पढ़ा है, डिबेंचर को आपको प्रीमियम पे इशू करना आता है। तीसरा क्या बनता है, इसको थोड़ा सा यहां ले आता हूं। सौ वाला डिबेंचर नाइंटी में इशू हो रहा है और वापस जाएंगे सौ, यानी issued at discount Redeemed at par. Sir जब भी रिडीम्ड एट पार है ना, यानी 100 वाला डिबेंचर जब 100 में ही रिडीम हो रहा है, 100 वाला डिबेंचर जब 100 में ही रिडीम हो रहा है, 100 वाला डिबेंचर जब 100 में ही रिडीम हो रहा है, तो इन केसेस में कुछ नया नहीं है, ये वही है जो आपने पढ़ा है। आपको सिंपल इशू की एंट्रियां करनी है। और ये वाली जो एंट्रीज आती है ना, ये यूजुअली लमसम में आती है। लमसम का मतलब एक ही बारी में। तो क्या एंट्री बनेगी देखो, 100 वाला डिबेंचर, तो यहाँ पे क्या आता है, bank account debit, bank account debit to debenture application and allotment, debenture application and allotment debit to debenture, क्योंकि लमसम होता है ना तो एक ही बारी में चलता है बस एप्लीकेशन अलॉटमेंट, ठीक है। यहाँ पे भी 100 100, यहाँ पे भी 100 100, जितने भी नंबर ऑफ डिबेंचर्स है उससे मल्टीप्लाई कर देना, आपकी एंट्री बन गई। जितने भी नंबर ऑफ डिबेंचर्स हैं उससे मल्टीप्लाई करना है बस। सपोज 600 डिबेंचर्स थे तो 600 से मल्टीप्लाई कर दो, 6000 6000 6000 6000, 60000 60000, सॉरी 60,000। ठीक हो गया, परफेक्ट है। अब अगर डिबेंचर इशू करे गए थे प्रीमियम पे, यानी 100 वाला 110 में, तो क्या एंट्री बनती है, यहां पे लिखता हूं थोड़ा नीचे, bank account debit to debenture application and allotment, साथ में ही हो रहा है ना सब इस बार, bank account debit to debenture application and allotment, debenture application and allotment debit, ये एंड है, ठीक है, एप्लीकेशन एंड, ये सब जगह एंड लगाना बेटा, नहीं तो ये स्कूल वाले ना तुम्हारे नंबर काट देंगे। Bank account debit to debenture application allotment, debenture application allotment debit to debenture to security premium, premium है 10 रुपए का, डिबेंचर 100 का, टोटल 110 आएगा, 110 110। Bank debit to debenture application and allotment, debenture application allotment debit to debenture to security premium, correct है। जब भी रिडीम एट पार होगा तो कुछ नया नहीं है, पुरानी एंट्रीज, ठीक है। अब देखो 100 वाला 90 में इशू करा गया था तो डिस्काउंट हो गया, bank account debit to debenture application and allotment. Sir हमें ना कभी कभी ये समझ में नहीं आता कि डिस्काउंट और प्रीमियम को कौन सी एंट्री पे शो करते हैं। कभी तो हम ऊपर वाली में शो करते हैं, कभी हम नीचे वाली में शो करते हैं। ये काफी कंफ्यूजन है, ये बहुत बच्चों का कंफ्यूजन होता है। और इस कंफ्यूजन का एक ही सॉल्यूशन है कि कभी भी प्रीमियम हो या डिस्काउंट हो, वो बैंक वाली एंट्रीज में नहीं देखने को मिलेंगे, नेवर। बैंक वाली एंट्रीज में वो कभी नहीं होंगे बेटा जी, वो हमेशा कौन सी एंट्रीज में होंगे, ड्यू या ट्रांसफर वाली एंट्री में, हमेशा याद रखना। जहां बैंक आ गया ना उस एंट्री के साथ कभी भी प्रीमियम या डिस्काउंट नहीं होगा। देखो यहां तो पार पे था तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, यहां प्रीमियम पे था तो देखो बैंक यहां आ गया ना तो इसमें नहीं होगा, नीचे वाली में होगा। आ गया, सही है। अब यहां पे भी देखो यहां बैंक आ गया तो इसमें नहीं होगा, नीचे वाली में होगा। Debenture application and allotment debit Discount debit to debentures. इस डिस्काउंट को हम लॉस के नाम से भी दिखाते हैं कई बार, that is also the same thing. तो 100 वाला डिबेंचर 10 का डिस्काउंट, यहाँ 90, यहाँ भी 90, रिसीव 90 हुए होंगे। क्लियर है जी? जितने भी नंबर ऑफ डिबेंचर्स हैं मल्टीप्लाई कर दो। ये शुरू के तीन केसेस बनते हैं विच आर वेरी सिंपल और आपने ये पहले पढ़े हुए हैं। सही हो गया। बस यहाँ पे लमसम में एक ही बारी में सारा काम हो रहा है, यहाँ पे वो नहीं बन रहे application allotment first call second call वो नहीं बन रहे, बस एक ही बारी में सब हो गया। ओके चलो सर, अब दिखाता हूं मैं तुम्हें कुछ जलवे, कुछ नए केसेस। क्यों ना हम इन नए केसेस को हाँ इधर लिखने की कोशिश कर लें। अरे एक दो तीन, क्या है इनमें नया? सर 100 वाला डिबेंचर इशू तो 100 में हुआ था, लेकिन पेमेंट 110 में हो रहा है। ये नया केस आया। 100 वाला डिबेंचर इशू 100 में हुआ है, यानी कि issued at par but redeemed at premium, जो कि इंपॉर्टेंट है, इसी बात का ध्यान रखना है। अगर प्रीमियम पे रिडीम हुआ ना, वहां लिखा होगा आपको साफ साफ, क्वेश्चन दिखाऊंगा मैं आपको। अगर प्रीमियम पे रिडीम हुआ तो इसकी कंसिडर करनी पड़ेंगी टर्म्स। सर कैसे करते हैं? पहले तो आप 100 वाला 100 में इशू हुआ उसकी एंट्री आती है आपको, 100 वाला 100 में इशू हुआ वो एंट्री कर लो, टेंशन फ्री होके। Bank debit to debenture application and allotment, debenture application and allotment debit to debentures, यही करते हो। 100 100 100 100 ऐसे ही करते हो। Bank account debit to debenture application allotment, debenture application allotment debit to debenture, यही करते हो। बट द थिंग इज, अब जब आपको पे बैक करना है ना बेटा जी, तो 100 नहीं 110, यानी 10 रुपए फालतू पे करने हैं। तो क्या ये जो 10 रुपए एक्स्ट्रा पे करने हैं, this is your another liability जो आ गई है। डिबेंचर आपकी ऑलरेडी एक लाइबिलिटी थी, लेकिन उसके साथ अब जो एक्स्ट्रा प्रीमियम देना है वो भी तो लाइबिलिटी आ गई। तो उसको हम अलग से लिखते हैं, यहाँ पे क्रेडिट करते हैं टू प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन। ध्यान रखना, there is a difference between security premium and premium on redemption. Security premium issue का होता है, प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन रिडेम्पशन के टाइम पे दिया जाएगा, बट उसको हम कंसिडर अभी करके चल रहे हैं एंट्री में। 10 यहाँ पे आएगा और जितना प्रीमियम उतना ही यहाँ पे लॉस डेबिट करो। किस नाम से? Loss on issue of debenture debit, कितना? 10 रुपए। ये याद रखना है। एंट्री सेम होगी, जितना प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन आपको यहाँ पे क्रेडिट करना है उतना ही ऊपर लॉस में डेबिट भी करना है, तभी आपकी एंट्री मैच करेगी।
क्लियर है? क्योंकि हमें राइट ऑफ भी करना है ना, हमारा नुकसान हुआ है ये, और हमें इस लॉस को राइट ऑफ भी करना होगा लास्ट में। तो हम क्या करते हैं, जितना प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन उतना ही ऊपर लॉस। करेक्ट, समझ आया? बस वही एंट्री है, दो चीजें ऐड हो गई इसमें, एक डेबिट में एक क्रेडिट में। दूसरा केस देखते हैं। सौ वाला डिबेंचर, सौ वाला डिबेंचर इशू है 110 में, यानी इशूड एट प्रीमियम, रिडीम हुआ 105 में, redeemed at premium. Wow, what a case. Issued at premium and redeemed also at premium. Issue भी प्रीमियम पे, रिडीम भी प्रीमियम पे, हो गया जलवा। रिडेम्पशन की टर्म्स को भूल जाओ, फिलहाल इशू की एंट्री करो। क्या हमें डिबेंचर प्रीमियम पे इशू करना आता है? यस सर। क्या एंट्री बनती है? Bank account debit to debenture application and allotment, debenture application and allotment debit to debenture to security premium. ऐसे करते हैं, please use full forms, this is a disclaimer. दस रुपए, सौ रुपए, एक सौ दस रुपए, एक सौ दस रुपए, एक सौ दस रुपए, यही होता है। बट नई चीज क्या है, ये सौ की जगह वापस करने एक सौ पांच, तो पांच की एक स्पेसिफिक लाइबिलिटी भी है मेरे पास, नेक्स्ट लेवल लाइबिलिटी, उसको यहाँ पे अलग से लिखेंगे to premium on redemption. Sir क्या हम इसको ऐड करके लिख सकते हैं टेन प्लस फाइव फिफ्टीन एक साथ? नहीं, सिक्योरिटी प्रीमियम अलग चलेगा, प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन अलग चलेगा। और जितना डेबिट होता है उतना ही क्रेडिट होता है, यानी यहाँ पे डेबिट भी होगा ये पांच रुपए के हिसाब से। Loss on issue of debenture लिखोगे आप इसको और डेबिट ही करोगे, loss on issue of debenture debit. देखो एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह एंट्री मैच, जितना क्रेडिट उतना ही debit. This is very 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 important. Okay, तो हो गया issued at premium, redeemed at premium. आप पहले ये वाली एंट्रीज कर लिया करो, बाद में याद रखो कि हमें दोनों तरफ एक एक लाइन ऐड करनी है, राइट। चलिए सर, लास्ट क्या बनता है केस? सौ वाला debenture issued at ninety but payment हुआ है एक सौ दस, issued at discount, redeemed at premium, issued at discount, redeemed at premium. Sir ये तो जलवा हो गया, इशूड एट डिस्काउंट आता है ना हमें, इसे भूल जाओ, इस पे ध्यान दो। Bank account debit To debenture application and allotment, debenture application and allotment debit, discount debit to debenture. 100 का डिबेंचर, 10 रुपए का डिस्काउंट था, 90 का पैसा मुझे मिलेगा, 90 रुपीज मुझे मिलेंगे। अब जो पेमेंट करना है वो 10 रुपए एक्स्ट्रा करना है, तो उसको क्या लिखते हैं हम यहाँ पे, टू प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन, 10 रुपए एक्स्ट्रा, और इतना ही ऊपर डेबिट करना पड़ेगा 10 रुपए, loss on issue of debenture debit. आप चाहो तो इन दोनों को ऐड करके भी लॉस लिख सकते हो, एक ही बात है। Debenture application allotment debit to, uh, loss on issue debit to debenture, क्योंकि अल्टीमेटली ये राइट ऑफ ही करना है हमें लास्ट में। तो देखो वही चीज है, बस जब भी प्रीमियम पे रिडीम होगा डिबेंचर, जब भी डिबेंचर प्रीमियम पे रिडीम होगा तो आपको याद रखना है क्या कि प्रीमियम ऑन रिडेम्पशन क्रेडिट और उतना ही लॉस डेबिट। सॉर्टेड। तो दिस इज हाउ आपकी 6 एंट्रीज ये काफी इंपॉर्टेंट बन जाती हैं। आई थिंक बहुत छोटा ना हो जाए, आप लोग स्क्रीनशॉट ले पाओ, रियली वांट। लो जी चल जाओ भैया, आप क्यों हैंग हो गए, आप भी थक गए क्या हमारे साथ साथ? चल गए। लो जी ये सारी एंट्रीज एक ही जगह मैंने कर दी ताकि आप लोग स्क्रीनशॉट्स ले पाओ। ऑल्दो हमने सारी चीज़ें लिखी हैं साथ साथ, सारी चीज़ें साथ साथ लिखी हैं, तो आपको स्क्रीनशॉट्स की कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, but still if you want तो आप ले सकते हो। डन हो गया जी, सॉर्टेड हो गया। अब हमारे पास बचता है डिबेंचर्स में एक लास्ट टॉपिक, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं interest on debentures. Interest on debentures, interest on debentures. Interest on debentures क्या है? बेसिकली आपने जो लोन लिया है उस लोन पे इंटरेस्ट देना है। क्लियर है? अब इसके अंदर कुछ चीजें लिखो। Interest on debentures is usually paid half yearly, इसका मतलब साल में 2 बार दिया जाता है यूजुअली, ठीक है। दूसरा, interest on debentures is always on the face value of debenture, यानी 100 वाला कितने पे है, 100 पे है, 90 पे है, 110 पे है, कितने पे है, हमें फर्क नहीं पड़ता, ब्याज जो है 100 पे दिया जाएगा। It is always on the face value of the debenture. कितना पैसा आ रहा है उससे हमें फर्क नहीं पड़ता भैया, डिबेंचर कितने का था उस पे इंटरेस्ट दिया जाएगा, ठीक है। Number 3, this interest is written off In the year of issue only. जिस साल डिबेंचर्स इशू करे गए हैं उस पर कोई भी डिस्काउंट, कोई भी लॉस, कोई भी इंटरेस्ट सेम ईयर में ही हम लोग राइट ऑफ कर देंगे। और राइट ऑफ कहाँ से करते हैं? राइट ऑफ हम या तो सिक्योरिटी प्रीमियम से करेंगे या हम statement of P and L से करेंगे। लास्ट ईयर तक कैपिटल रिजर्व भी हम लोग यूज कर रहे थे, कुछ बुक्स में जनरल रिजर्व यूज करा जाता था, अभी वो है ही नहीं चक्कर ऐसा। आपको क्या करना है, सिंपली राइट ऑफ करने के लिए सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व या statement of P and L, entries लिखना स्टार्ट करो। सबसे पहले interest on debentures debit to debenture holder. कई बार ऐसा होता है बेटा जी कि इस इंटरेस्ट पे ना टीडीएस भी काटते हैं, कई बार ऐसा हो जाता है कि इस इंटरेस्ट पे टीडीएस कटता है। TDS tax deducted at source, यानी हम लोग क्या करते हैं, हम लोग कुछ part of the interest government को जमा करते हैं, सीधा डिबेंचर होल्डर को ना देके। गवर्नमेंट को क्यों जमा करते हैं? क्योंकि देखो इंटरेस्ट ना डिबेंचर होल्डर की इनकम है, राइट? तो उस इनकम पे उसको टैक्स भी देना है सरकार को, तो वो ना देके हम ही जमा कर देते हैं उसके बिहाफ पे पहले ही, ठीक है? तो उसको हम बोलते हैं टीडीएस। तो अगर आपके एग्जाम में टीडीएस के बारे में कुछ मेंशन हुआ तो यहाँ पे एक चीज और क्रेडिट होगी, वो होगा टीडीएस पेबल, ठीक है? लेकिन ये तभी होगा ओनली इफ एप्लीकेबल, अगर क्वेश्चन बोले, मेरे हिसाब से क्वेश्चन नहीं बोलने वाला, तो ये आपका बहुत कम यूज होगा। नॉर्मली आपका interest on debenture debit to debenture holder he use होगा, ठीक है? उसके बाद आपको क्या करना है, बस डिबेंचर होल्डर को पेमेंट कर देना है। जब आप डिबेंचर होल्डर को पेमेंट करते हो तो वो एंट्री बनती है debenture holder debit to bank. ये तो चला गया डिबेंचर होल्डर को, और ये जो टीडीएस सरकार को देना है इसकी एंट्री बन जाती है TDS payable debit to bank, ये हम गवर्नमेंट को देते हैं। ये एंट्री की जरूरत सिर्फ तब पड़ेगी अगर ये टीडीएस पेबल क्वेश्चन में दिया होगा, अदरवाइज नहीं। अदरवाइज इंटरेस्ट की बेसिक एंट्री है interest debit to debenture holder, debenture holder debit to bank, खत्म भैया। इंटरेस्ट की यही सीधा सीधा एंट्रीज होती हैं, ठीक है। अब लास्ट में आपको क्या करना है, जितना भी डिस्काउंट, जितना भी लॉस, जितना भी इंटरेस्ट है उस सबको राइट ऑफ कर देना है। For writing off, writing off interest, discount, losses, इन सबको राइट ऑफ करने के लिए सिंपल क्या करना है, सबसे पहले अगर आपके पास कोई सिक्योरिटी प्रीमियम है तो सिक्योरिटी प्रीमियम डेबिट, अगर आपके पास सिक्योरिटी प्रीमियम नहीं है तो statement of profit and loss account debit to to what, to interest या फिर डिस्काउंट या फिर लॉस, कुछ भी आपने लिखा है ये सब आप लिख सकते हो। Security premium debit, statement of P and L debit, ये अगर है आपके पास तब, otherwise statement of P and L से होगा सारा का सारा काम। क्लियर हो गया जी। तो ये वो चीज़ें हैं जो आपके डिबेंचर चैप्टर में आपको पढ़नी थी। मैंने आप लोगों को पूरा चैप्टर और बिल्कुल भी जल्दी नहीं करी, बड़े आराम आराम से हमने एक एक चीज़ समझी है। एंड आई रियली होप आपने नोट्स बनाए होंगे, आपने चीज़ें समझी होंगी। ये आपका डन हो गया डिबेंचर। आई होप आपको बेसिक्स क्लियर हो गए होंगे। बेसिक्स के बाद हम लोग एक क्लास और करेंगे इस डिबेंचर की। यूजुअली मैं एग्जाम डेज में कराता हूँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, तो मैं तब कराऊंगा या उससे पहले ही करा दूंगा, चिंता मत करो, 4-5 मार्च को करा दूंगा। तो उसमें हम लोग क्वेश्चंस कवर कर लेंगे। बट आपको आज डिबेंचर्स में यही कवर करना है और सारे बेसिक्स एक जगह लिखो, रिवाइज करो, डन करो। क्लियर है जी? This is it guys. Debenture आपने कंप्लीट करा, आई होप आपको समझ आया होगा। और इसके फर्दर जब क्वेश्चंस करेंगे तो मजा आ जाएगा, बट क्वेश्चन से पहले नोट जरूरी थे, मैंने सारे लिखवा दिए। मिलता हूं मैं आपको नेक्स्ट क्लासेस में, तब तक ऑल द वेरी बेस्ट और खूब मेहनत करो। जो मैंने 8 दिन में आपको टारगेट्स दिए हैं वो पूरे करो और फोड़ो। Thank you so much everyone, I am gonna see you all super soon. Till then take care, bye bye.